Hi everyone, this is me Manju. Welcome to my YouTube channel Women's Styleup. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ heavy Banarasi silk saree draping, वो भी दो different style में। यहाँ पर मैंने मॉडर्न एंड ट्रेडिशनल दोनों style आपको ड्रैप करके दिखाया है। सो ज़्यादा बातें ना करते हुए video को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने अपना पेटीकोट wear कर लिया है। इसके बाद आपको अपना फुटवेयर भी wear कर लेना है। पेटीकोट का नाड़ा मैंने राइट में बांधा है, आप चाहे तो मिड में बांध सकती हैं। एंड यहाँ पर मैंने पेटीकोट मैचिंग का नहीं लिया क्योंकि मेरे पास नहीं था और ये साड़ी काफ़ी ज़्यादा थिक है तो इसमें से विजिबल नहीं होगा। एंड ये हैवी बनारसी सिल्क साड़ी है। ये वाला पोर्शन इसका ब्लाउज पीस है, मैंने अभी तक रिमूव नहीं किया। एंड ये वाला पार्ट इसका पल्लू है हमारा। ओवरऑल साड़ी पे आप देखेंगे ना तो ये जितनी भी आपको डिज़ाइनिंग दिख रही है ये एम्ब्रॉयडरी है। एंड इसका जो बॉर्डर है वो आप देख सकती हैं पर्पल कलर का है। तो इस तरह से हमारी साड़ी है। तो हमें साड़ी का एंड सिरा लेना है। ये हमारी साड़ी का एंड सिरा है। इसको लेते हुए हम राइट साइड में इस तरह से रखते हुए टकिंग करेंगे। पहले हमें सामने का पार्ट अच्छे से टकिंग करना है पेटीकोट में। यहाँ पर टक करते वक्त आपको अपनी लेंथ भी चेक करनी है। अब यहाँ जब हम सामने का पार्ट अच्छे से टक कर लेते हैं तो साड़ी को हमें लेते हुए वन राउंड लेना है और सामने की तरफ आ जाना है। यहाँ पर साड़ी को टाइटली से खींचते हुए हम राइट साइड में टक करेंगे। इसके बाद बैक के पार्ट को अच्छे से पेटीकोट में टकिंग करेंगे। सो इस तरह से हमारी फर्स्ट राउंड की जो टकिंग है वो काफ़ी नीट एंड क्लीन और टाइट फिटिंग हो जाती है। इसके बाद हम अपने पल्लू को सेट करेंगे। सो ये हमारा पल्लू वाला पोर्शन है। इसके हमें दोनों सिरे को इस तरह से पकड़ना है और यहाँ पर देखिए मैं प्लीट बनाना डायरेक्ट स्टार्ट कर दी हूँ। सो यहाँ पर बॉर्डर के अकॉर्डिंग मैं प्लीट बना रही हूँ लेफ्ट हैंड साइड से। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जितनी चौड़ी या पतली प्लीट्स चाहे बना सकती हैं, बट फर्स्ट प्लीट हमेशा हमें चौड़ी रखनी चाहिए ताकि हमारी अंदर की अनइवन प्लीट दिखाई ना दे। एंड इसके अलावा ये जो हमारा लास्ट वाला बॉर्डर का डायरेक्शन है वो देखिए इस तरह से राइट साइड की तरफ होना चाहिए। आप सामने की तरफ रख कर चेक भी कर सकती हैं। अब हम इस वाले पोर्शन पे एक सेफ्टी पिन लगाएंगे ताकि हमें प्लीट्स अरेंज करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो इस तरह से आप सेफ्टी पिन ज़रूर लगाएं। अब हम हैंड को ऊपर की तरफ उठाते हुए अच्छे से झटक देंगे ताकि हमें प्लीट्स नज़र आए। उसके बाद साइड से हम वन बाय वन प्लीट्स को झटकते हुए अरेंज करेंगे। तो देखिए इतना पार्ट हमारा रेडी हो गया है। इसे हम अपने लेफ्ट वाले शोल्डर पे रखते हुए ना इस वाले पोर्शन पे मैं बॉबी हेयर पिन से यहाँ पर सिक्योर कर रही हूँ। सेफ्टी पिन को आपको अवॉइड करनी है, नहीं तो ये साड़ी ख़राब हो जाएगी। तो इस तरह से सिक्योर करते हुए वापस से मैं लेफ्ट वाले हैंड में उठाते हुए झटकते हुए साइड से वन बाय वन प्लीट को अरेंज कर रही हूँ। कभी भी आपको एक बार में शोल्डर की प्लीट नहीं बनानी चाहिए अगर आप बिगनर हो तो।
एंड इस तरह की जो हमारी हैवी सिल्क साड़ी होती है उनको भी आपको इसी तरह से अरेंज करना चाहिए। तो इस तरह से अरेंज करते हुए प्लीट को देखिएगा, मैं हैंड से प्रेस करूँगी क्योंकि ये काफ़ी फूली फूली होती हैं, तो आप हैंड से प्रेस करेंगे वो अच्छे से सेट हो जाएगी। इसके बाद फिर से मैं बॉबी हेयर पिन की हेल्प से यहाँ पर सिक्योर कर रही हूँ। तो ऐसे ही हमें जितनी लेंथ चाहिए हम रेडी कर लेंगे। अब यहाँ पर मैं आपको एक और तरीका दिखा रही हूँ, ये सेकंड तरीका है। इस तरह से भी आप प्लीट को अरेंज कर सकती हैं। लेफ्ट वाले शोल्डर पे रखते हुए आप जो ऊपर से प्लीट आ रही है ना उसी को कंटिन्यू करते हुए यहाँ पर अरेंज कर सकती हैं। एंड अगर आपके पास बॉबी हेयर पिन ना हो तो इस तरह की टिकटॉक वाली हेयर पिन का भी आप यूज़ कर सकती हैं। एंड हैंड से प्रेस करना है, इस तरह से आपकी पल्लू रेडी हो जाएगी। अब हम इसे बैक से घुमाएंगे। देखिए यहाँ पर आपकी साड़ी मुड़ी हुई ना हो, अच्छे से चेक करते हुए सामने की तरफ लेकर आए। एंड लेफ्ट वाले शोल्डर पर रखते हुए अपनी लेंथ को हमें डिसाइड करनी है। यहाँ पर देखिए मैं घुटने से नीचे रखी हूँ। इसके बाद ये जो हमारा अंदर वाला बॉर्डर जा रहा है इसको इस तरह से सेट करते हुए कमर के पास सामने की तरफ लेकर आना है। यहाँ पर कमर के पास अच्छे से आपको सेट करना है। इस तरह से टाइटली से हिप वाले पोर्शन पर सेट करते हुए देखिएगा मैं साड़ी को नीचे से खींच रही हूँ। आपको हिप के पास सेट करते हुए खींचना है, तभी यहाँ पे आपका जो लुक है इस तरह से नज़र आएगा। यहाँ शोल्डर की प्लीट को सिक्योर नहीं करना है, ये बात का भी ध्यान रखना है आपको। अब देखिएगा यहाँ से मैं प्लीट बनाना स्टार्ट करूँगी। तो ये जो मेरा बॉर्डर है काफ़ी चौड़ा है, तो मैं उससे थोड़ा सा पतला प्लीट बना रही हूँ। तो बॉर्डर से के अकॉर्डिंग ना मैं थोड़ी सी पतली प्लीट अंदर की रख रही हूँ, बहुत पतली मैंने प्लीट नहीं बनाई है। एंड देखिएगा इस तरह से मैं जो मेरा राइट हैंड का अंगूठा है ना उसके यूज़ से मैं यहाँ पर प्लीट बना रही हूँ। बहुत ही ईजिली से बन जाता है, मैंने बहुत बार बता रखा है। अगर आपको नहीं पता तो आप मेरे चैनल को चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत ईजी तरीके से प्लीट बनाना आ जाएगा। इस तरह से प्लीट बना लेने के बाद देखिए हम राइट साइड तक उसे सेट करेंगे। राइट वाले लेग पर रखते हुए मैं यहाँ पर देखिए सामने की तरफ वन बाय वन उसी प्लीट को यहाँ पर पकड़ते हुए सेट कर रही हूँ। एक भी प्लीट हमारी छूटनी नहीं चाहिए, नहीं तो बाद में हमें फिर से मेहनत करनी पड़ सकती है। इस तरह से एक एक प्लीट को चेक करते हुए मैंने पकड़ लिया। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर हमें एक सेफ्टी पिन लगानी होती है। उसके पहले आपको ना इस वाले पोर्शन को, जो हमारा हिप वाला पोर्शन है ना, आपको इसे सेट करना होता है। बॉर्डर को आप कहाँ रखना चाहती हैं, मैं देखिए थोड़ा सा नीचे रखी हूँ। एंड अब यहाँ पर मैं एक सेफ्टी पिन लगाऊंगी। बड़ी सी सेफ्टी पिन ली है। सेफ्टी पिन के नीचे मैंने यहाँ पर देखिएगा न्यूज़पेपर अटैच किया था ताकि हमारी साड़ी बिल्कुल भी ना फटे। एंड यहाँ पर हम पेटीकोट को लेते हुए जिगजैग style में सेफ्टी पिन लगाएंगे। तो इस तरह से सेफ्टी पिन लगाने से हमारी साड़ी नहीं फटती है। और अब देखिए मैं पल्लू को वापस से लेकर आई हूँ ताकि मैं प्लीट को अच्छे से यहाँ पर सेट कर सकूँ अपने हिप वाले पोर्शन पे। देखिएगा पूरा आपको अच्छे से यहाँ पर सेट करने को मिल जाएगा। अब हम पल्लू को वापस से अपने लेफ्ट वाले शोल्डर पे रखते हुए अच्छे से सेट कर कर सेफ्टी पिन के हेल्प से अपने ब्लाउज में सिक्योर करेंगे।
अब इस तरह से आप सिक्योर करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से आपका जो यहाँ वाला पोर्शन है देखिए सेट हो गया है। बट ये जो हमारा अंदर वाला बॉर्डर है थोड़ा सा लूज़ आपको नज़र आएगा, तो इसके लिए देखिएगा मैं प्लीट्स को यहाँ पर खोल ली हूँ। सामने जो मैंने इस बॉबी हेयर पिन लगाई थी उसे निकाल कर, और ये जो अंदर वाला हमारा बॉर्डर लूज़ पड़ा हुआ है ना, इसको आपको खींचते हुए सामने की तरफ लेकर आना है। और यहाँ पर एक ट्रायंगल शेप का मैं प्लीट बना रही हूँ। इसके बाद ये देखिए ट्रायंगल शेप का प्लीट बनाते हुए बाकी की प्लीट्स के साथ मैंने पकड़ लिया है। एंड यहाँ पर मैं ब्रोच वाले पिन का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल सेफ्टी पिन भी यूज़ कर सकती हैं। एंड दूसरे वाले शोल्डर पे मैं इस ब्रोच वाले पिन को सिक्योर करते हुए ऊपर का अपने प्लीट्स को मैंने सेट कर लिया है। तो ऊपर वाला हमारा पोर्शन रेडी हो चुका है। अब ये जितनी भी साड़ियाँ बच गई हैं ना, इनकी हमें प्लीट बनानी है। तो यहाँ पर देखिए हमें नेवल से 4 अंगुल आगे जाना है और फर्स्ट प्लीट हमें चौड़ी रखनी है इस तरह से। इसके बाद हम जितनी भी अब प्लीट बनाएंगे ना वो उसके अकॉर्डिंग पतली होगी थोड़ी सी, बट ये जो सिल्क की साड़ियाँ होती हैं इनकी प्लीट्स थोड़ी आपको चौड़ी ही रखनी चाहिए नॉर्मल साड़ियों के अकॉर्डिंग। तो हम सभी साड़ियों की ऐसे ही वन बाई वन प्लीट बना लेंगे। प्लीट बनाने के बहुत ईजी ईजी तरीके आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए जब हम प्लीट बनाएंगे ना तो अंदर की जो प्लीट है वो काफ़ी अनइवन होगी, तो इस तरह से हम प्लीट बनाकर अच्छे से झटक लेंगे एक बार। एंड ये जो फर्स्ट वाली हमारी ऊपर की प्लीट है ना, राइट साइड में जो हमने थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ा था उसको लेते हुए फर्स्ट प्लीट को हम बाकी की प्लीट से और भी ज़्यादा चौड़ी कर लेंगे। अब ये देखिए ऊपर साइड से हमें बॉर्डर से बॉर्डर मिलाते हुए और साथ में यहाँ साइड से हाफ ऑफ सेंटीमीटर का गैपिंग रखते हुए प्लीट को अरेंज करना होता है ताकि हमारी प्लीट बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर नज़र आए। अब इस तरह से अरेंज कर लेने के बाद देखिए अंदर की जो अनइवन प्लीट है ना उसको मैं अलग कर रही हूँ यहाँ से, और उसको थोड़ा सा जो चौड़ी प्लीट है उसके अंदर कर दी हूँ ताकि वो अंदर की साइड चली जाए। अब हम अपने नेवल के ठीक सामने रखते हुए मेज़र करेंगे हमें कितना पार्ट अंदर टक करना है। वहीं पे मैं फाइनली अरेंज करते हुए नेवल के ठीक सामने रखते हुए अपने पेटीकोट के अंदर टकिंग कर लूँगी सभी प्लीट को। इस तरह से हमारी अनइवन प्लीट जो साइड से नज़र आती है वो भी नहीं नज़र आएगी। एंड ये जो राइट साइड की तरफ ओपन पार्ट है ना, इसे भी आपको यहीं पर अच्छे से टकिंग कर लेना है। ये वाला पार्ट आपका जो पल्लू से इस तरह से ढक जाने वाला है। सो यहाँ पर देखिएगा अब ये जो हमारी ऊपर की प्लीट है ना, इसे हम वन बाय वन अरेंज करेंगे। एंड इस वाले पोर्शन पे मैं ब्रोच वाली पिन का यूज़ कर रही हूँ, आप नॉर्मल सेफ्टी पिन भी यूज़ कर सकती हैं, बट इससे थोड़ा सा लुक हमारा और भी ज़्यादा स्टाइलिश दिखता है। सो इस तरह से देखिए मैंने ब्रोच वाली पिन का यूज़ कर लिया है। अब पल्लू को अच्छे से मैं सेट कर ली हूँ। एंड ये जो नीचे की हमारी प्लीट है ना, नीचे तक सेट नहीं होगी, तो आप इस तरह से वन बाई वन प्लीट को पकड़ते हुए झटकते हुए नीचे की तरफ जाइएगा। एंड इस तरह से झटक कर एक बार अच्छे से खींच देंगी तो बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर सेट हो जाएगी। अब यहाँ पर आप हमारा फाइनल लुक देख सकती हैं। सो ये है हमारी मॉडर्न साड़ी ड्रैपिंग।
अब हम बढ़ते हैं अपने अगले style की तरफ। तो यहाँ पर देखिए हमने शोल्डर वाली प्लीट को सेम वैसे ही छोड़ दिया है, एज it is हमें रहने देना है। और ये जो हमारा कमर वाला फैब्रिक था इसे हमने खोला है और यहाँ पर बॉर्डर को अच्छे से सेट करना है। कमर के पास सेट करते हुए राइट वाले लेग के पास मैंने पकड़ लिया और यहाँ पर देखिए फिंगर को रखते हुए मैं वन बाय वन प्लीट को बना रही हूँ। यहाँ पर पतली पतली सी हमें प्लीट बनानी है। आप राइट साइड की तरफ खींचते हुए ना इस तरह से पतली पतली सी प्लीट बनाएं। 3 से 4 या 5, इससे ज़्यादा प्लीट ना बनाएं, नहीं तो साड़ी नीचे से उठ सकती है। अब मैं पेटीकोट के साथ प्लीट को पकड़ ली हूँ और यहाँ पर सेफ्टी पिन की हेल्प से मैं इसे सिक्योर कर रही हूँ। सेफ्टी पिन में मैंने न्यूज़पेपर लगाया ताकि हमारी साड़ी ना फटे और पेटीकोट को लेते हुए जिगजैग style में सेफ्टी पिन लगाना है। इस तरह से आपकी साड़ी बिल्कुल भी नहीं फटेगी और आपका जो लुक है वो साइड से काफ़ी ज़्यादा फिटेड नज़र आएगा। अब ये जितनी भी साड़ियाँ बच गई हैं ना, इनकी हमें प्लीट बनानी है। तो उसी तरह से हमें नेवल के 4 अंगुल आगे जाते हुए फर्स्ट प्लीट को चौड़ी बनानी है। पहले आप फर्स्ट प्लीट सेट कर लीजिए इस तरह से। इसके बाद सामने की 2 फिंगर में फंसाते हुए बैक के स्मॉल फिंगर और थंब से प्रेस करते हुए वन बाई वन हम प्लीट को बनाएंगे। सो यहाँ पर देखिए हमने प्लीट को बना लिया है। ज़बरदस्ती हमें अंदर की प्लीट नहीं बनानी होती है, बस इस तरह से जितनी भी प्लीट बने आप बना लीजिए। और यहाँ पर देखिएगा आपको बॉर्डर से बॉर्डर मिलाते हुए प्लीट को अरेंज करना है, साथ में साइड से हाफ ऑफ सेंटीमीटर का गैपिंग भी देना है। और ये जो फर्स्ट प्लीट है इसे ओपन करके राइट साइड में जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे लेते हुए फर्स्ट प्लीट को हम चौड़ी करेंगे और भी ये चौड़ी हो जाती है, जिससे ये बाकी की प्लीट से जब आप चलते हो दूर भागती ना, वो प्रॉब्लम नहीं आती है। अब मैं अपने नेवल के ठीक सामने रखते हुए मेज़र की हूँ मुझे कहाँ पे टकिंग करना है। फाइनली हमें वहीं पे हाफ ऑफ सेंटीमीटर का गैपिंग रखते हुए इस तरह से अरेंज कर लेना है। अब हम अपने नेवल के ठीक सामने रखते हुए पेटीकोट में सभी प्लीट को अच्छे से टकिंग कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिएगा राइट साइड में मेरा बहुत एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं आता है, क्योंकि जो मैं फर्स्ट प्लीट ओपन करके मैनेज कर लेती हूँ इसके कारण। एंड इसके बाद ये पल्लू से इस तरह से ढक जाएगा। अब हम एक बड़ी सी सेफ्टी पिन लेंगे, इसकी हेल्प से हम सभी प्लीट को यहाँ पर सिक्योर करेंगे। इस तरह से सिक्योर कर लेने के बाद जब तक आप ना खोलो आपकी प्लीट नहीं खुलेगी। एंड ये जो हमारे नीचे की प्लीट है इन्हें वन बाय वन पकड़ते हुए हम झटक देंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाएगी, क्योंकि इसका फैब्रिक काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और ये सिल्क की है, काफ़ी हैवी है, तो खुद ब खुद सेट हो गई। सो इसी के साथ आप हमारा फाइनल लुक देख सकती हैं। अगर video आपके लिए हेल्पफुल रही हो, मेरा ड्रैपिंग style अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर दीजिएगा। इसी तरह की और video देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हैं।
आप चाहे तो हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकती हैं, हमारे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कोई भी रिक्वेस्टेड video या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा। सो आज की video में इतना ही। See you soon the next video, till then bye.